Hello friends, UPSSSC PET के लिए घटना चक्र का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का बुक आया हुआ है, तो इस बुक से टॉपिक टू भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का जितना भी ये टॉपिक है इस वीडियो में रहेगा। यह भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का MCQ का मास्टर वीडियो है, तो इसको आप लोग 1.5 स्पीड से देख लीजिएगा और प्लेलिस्ट में जाके भारतीय इतिहास का भी देख सकते हैं। उसके बाद अभी प्रैक्टिस सेट का भी वीडियो मैं बना रहा हूँ घटना चक्र और यूथ पब्लिकेशन का, तो वो वीडियो भी आप लोग देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में जाके। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष 28 दिसंबर 1885 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल के परिसर में बम्बई में हुआ था। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। अठारह सौ चौरासी ईस्वी में एक सेवानिवृत्त अंग्रेज अधिकारी ए ओ ह्यूम के प्रयत्नों से एक संस्था इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना की गई थी। इस यूनियन ने पुणे में अठारह सौ पचासी ईस्वी में राष्ट्र के विभिन्न प्रतिनिधियों का सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया, लेकिन पुणे में हैजा फैल जाने से उसी वर्ष यह सम्मेलन बम्बई में आयोजित किया गया। गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल बम्बई में 28 दिसंबर 1885 को इंडियन नेशनल यूनियन का पहला अधिवेशन हुआ। इसी सम्मेलन में दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इस संगठन का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। इसमें टोटल बहत्तर मेंबर भाग लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम एक सेवानिवृत्त अंग्रेजी आईसीएस अधिकारी ने अठारह सौ चौरासी में भारतीय राष्ट्रीय संघ का गठन किया था, तो इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा कब ग्रहण किया गया? तो 24 जनवरी 1950 को, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। भारत का राष्ट्रगान जन गण मन है, इसके रचयिता रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। जन गण मन सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। इसे गाने में बावन सेकंड लगते हैं। भारत में राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 को ग्रहण किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जन गण मन जो भारत का राष्ट्रगान है सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो यह 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? तो 27 दिसंबर 1911 कलकत्ता में। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1916 का लखनऊ समझौता महत्वपूर्ण था क्योंकि इसके बाद कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। 1916 ईस्वी का लखनऊ समझौता महत्वपूर्ण था क्योंकि इसके बाद कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। इस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम एवं गरम दल एक साथ आए, जिसके लिए तिलक एवं एनी एनी बेसेंट के अथक प्रयास थे। दिसंबर 1916 में दोनों पक्षों के संयुक्त सत्र में लखनऊ संधि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक समझौता हुआ। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कितने अधिवेशनों का सभापतित्व किया गया? तो महात्मा गांधी सिर्फ एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। दिसंबर 1924 में महात्मा गांधी ने बेलगांव कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। इसी अधिवेशन में स्वराजी नेता कांग्रेस के अभिन्न अंग के रूप में कांग्रेस के नेतृत्व में विधानमंडल में अपना काम करते रहेंगे, इस निर्णय को मंजूरी प्रदान की गई थी। महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित सत्रों में से किसकी अध्यक्षता की थी? तो 1924 बेलगांव के सत्र में अध्यक्षता की थी। बेलगांव जो कि कर्नाटका में स्थित है। नेक्स्ट भी सेम ही है, महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने थे? तो 1924 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुभाष चंद्र बोस वर्ष 1938 में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने थे। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। सुभाष चंद्र बोस वर्ष 1938 में हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने थे। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी अधिवेशन में भी वह कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे, लेकिन कुछ मतभेदों के चलते उन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। गांधी जी के साथ में कुछ मतभेद हो गया था, इसकी वजह से। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की सर्वप्रथम किस मुस्लिम किस मुसलमान ने अध्यक्षता की थी? तो बदरुद्दीन तैयब जी ने। सर्वप्रथम बदरुद्दीन तैयब जी ने अठारह सौ सतासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मद्रास अधिवेशन, मतलब तीसरा अधिवेशन था जो कि अठारह सौ सतासी में हुआ था, मद्रास में हुआ था। तो उस अधिवेशन में मुसलमान बदरुद्दीन तैयब जी अध्यक्ष बने थे। कांग्रेस का स्टार्टिंग का जो भी चार या पाँच सम्मेलन हुआ था तो उसमें अलग-अलग धर्म के अध्यक्ष बनाए गए थे, क्योंकि सब धर्म को एकजुट करना था भारत के आज़ादी में लड़ने लड़ने के लिए। अब नेक्स्ट टॉपिक है स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका। तो इससे रिलेटेड पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजों से आज़ादी के लिए लड़ रहे भारतीयों द्वारा उठाई गई शपथ की वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों, विशेष रूप से कपड़े का उपयोग करेंगे, को स्वदेशी आंदोलन कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। स्वदेशी आंदोलन की रणनीति में ब्रिटिश उत्पादों का बहिष्कार करना था और घरेलू उत्पादों का उपयोग करना था, जिससे कि ब्रिटेन को आर्थिक हानि हो और भारत को रोजगार मिले। यह आंदोलन 1905 से चला। अरविंद घोष, वीर सावरकर, लोकमान्य तिलक और लाला लाजपत राय स्वदेशी आंदोलन के मुख्य उद्घोषक थे। ब्रिटिश भारत सरकार ने बंगाल का विभाजन को लागू करने के निर्णय की घोषणा कब की थी? तो 20 जुलाई 1905 को की थी। इसमें से कोई भी आंसर सही नहीं होगा। निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो इसका ऑप्शन ए आंसर होगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। बंगाल विभाजन 1905 के विरोध में हुए प्रारंभिक आंदोलन का नेतृत्व सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की गई थी। 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में हुई ऐतिहासिक बैठक में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन प्रभावी हुआ। इस दिन को पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया। वर्ष 1911 में दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन को निरस्त करने की घोषणा की गई और वर्ष 1912 में राजधानी कोलकाता से दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया और 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन के दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस मनाया गया, लेकिन रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने बोला था कि इस दिन सभी लोग एक दूसरे को राखी बांधें। गांधी जी ने जून 1904 में डरबन के बाहर फिनिक्स बस्ती नामक एक सामुदायिक क्रियाशील मठ की स्थापना की थी। इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। गांधी जी ने दिसंबर 1904 में डरबन दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स आश्रम की स्थापना की। फिनिक्स महात्मा गांधी द्वारा स्थापित प्रथम आश्रम था। गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ चौरानवे ईस्वी नॉटल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी। महात्मा गांधी भाप से चलने वाले जहाज एसएस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका के डरबन पहुँचे थे। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। गांधी जी 24 वर्ष की उम्र में अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में एक गुजराती व्यापारी दादा अब्दुल्ला का मुकदमा लड़ने के लिए भाप से चलने वाली जहाज एसएस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका के डरबन गए थे। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में किस वर्ष में पहुँचे थे? तो अठारह सौ तिरानवे में। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रंगभेद के कारण महात्मा गांधी को किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका के पीटर मरिट्जबर्ग रेलवे स्टेशन में प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे से सामान सहित बाहर फेंक दिए गए थे? तो इसका ऑप्शन डी आंसर होगा अठारह सौ तिरानवे में। महात्मा गांधी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका गए थे। डरबन में एक सप्ताह रुकने के बाद वह प्रिटोरिया के लिए रवाना हुए। 31 मई अठारह सौ तिरानवे को रास्ते में उन्हें अपमानित किया गया और इस स्टेशन से रंगभेद के कारण प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे से सामान सहित बाहर फेंक दिए गए थे।
महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना फरवरी 1919 में की थी। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। महात्मा गांधी ने रैलेट एक्ट या काला कानून के विरोध में 24 फरवरी 1919 को सत्याग्रह लीग की स्थापना की थी। गांधी जी इसके अध्यक्ष व वीजी हनीमैन उपाध्यक्ष थे। महात्मा गांधी ने अपनी निम्न पुस्तकों में से किसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट को बाज और वेश्या कहा है? तो हिंद स्वराज में इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। महात्मा गांधी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज के अध्याय पाँच पेज नंबर बारह में ब्रिटिश पार्लियामेंट मतलब संसद को बाज और वेश्या कहा है। महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना है? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी को। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। महात्मा गांधी गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। महात्मा गांधी ने गोखले माई पॉलिटिकल गुरु पुस्तक लिखी। वर्ष 1955 में यह पहली बार प्रकाशित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1917 का चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था। इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। अप्रैल 1917 को बिहार के चंपारण में किसानों के हक के लिए शुरू किया गया सत्याग्रह भारत में महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था। इस सत्याग्रह से महात्मा गांधी सहित ब्रज किशोर प्रसाद, राम कुमार शुक्ल, संत राउत, राजेंद्र प्रसाद, नारायण सिन्हा, राम नमी प्रसाद, आचार्य कृपलानी, डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह, महादेव देसाई आदि जुड़े थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1917 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य से, किस राज्य में प्रारंभ किया गया था? तो बिहार में। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महात्मा गांधी के किस अमेरिकी जीवनी लेखक ने लिखा था कि असहयोग आंदोलन, लिखा था कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम बन गया? तो इसका ऑप्शन सी आंसर होगा, लुई फिशर।
महात्मा गांधी के अमेरिकी जीवनी लेखक लुई फिशर ने लिखा है कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन के एक युग का ही नाम बन गया। असहयोग शांति की दृष्टि से नकारात्मक, किंतु प्रभाव की दृष्टि से बहुत सकारात्मक था। इसके लिए प्रतिवाद, परित्याग और स्व अनुशासन आवश्यक थे। यह स्वशासन के लिए एक परीक्षण था। महात्मा गांधी ने भारत में आदर्श गांव की स्थापना की सिफारिश की, जहां लोग सरल जीवन एवं उच्च सोच के आदर्श का अनुसरण करते हैं। इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो शौकत अली ने। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु 1 अगस्त 1920 को हुई थी। उनकी अर्थी को कंधा देने वालों में महात्मा गांधी के साथ डॉक्टर किचलू, शौकत अली एवं अन्य लोग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, असहयोग आंदोलन किस सन में प्रारंभ हुआ था? तो 1920 में। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। असहयोग आंदोलन की शुरुआत गांधी गांधी जी द्वारा 1 अगस्त 1920 को की गई थी। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्त करने का नारा दिया। असहयोग आंदोलन के दौरान ही मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू तथा राजेंद्र प्रसाद न्यायालय का बहिष्कार कर आंदोलन में कूद पड़े थे। चौरी चौरा घटना कब हुई थी? तो इनमें से कोई आंसर सही नहीं है। शहीद स्मारक चौरी चौरा के अनुसार चौरी चौरा घटना का वास्तविक तिथि 4 फरवरी 1922 है। इस तिथि को संयुक्त प्रांत के गोरखपुर जिले में चौरी चौरा नामक स्थान पर किसानों के एक जुलूस पर गोली चलाए जाने के कारण कुछ भीड़ ने थाने में आग लगा दी थी, जिससे तेईस सिपाहियों की मृत्यु हो गई। भारतीय इतिहास में चौरी चौरा घटना के नाम से यह प्रसिद्ध हो गया। चौरी चौरा की घटना जिसके कारण गांधी जी को अपना असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा, कहाँ स्थित है? तो गोरखपुर में। असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया? तो फरवरी उन्नीस सौ 22 में इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। 4 फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट चौरी चौरा कांड हुआ था, जिसके कारण महात्मा गांधी ने 12 फरवरी 1922 को बारदौली में कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक बुलाकर असहयोग आंदोलन स्थगित करने की घोषणा की थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो नमक कर के विरुद्ध, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी साबरमती आश्रम से 78 सहयोगी के साथ पैदल चलकर 24 दिन में 390 किलोमीटर की यात्रा कर डांडी पहुंचे, जहां 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक कानून भंग कर सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किया। नमक को इस आंदोलन का एक प्रमुख मुद्दा बनाया गया, क्योंकि सरकार ने इस अत्यावश्यक वस्तु की बिक्री को नियंत्रित कर रखा था, इस उस पर कड़ा आरोपण किया था। क्वेश्चन नंबर 21, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले वायसराय को गांधी जी का 11 सूत्रीय चेतावनी दिया गया था। इन चेतावनियों के संदर्भ में क्या सही है? तो पहला, रुपया डॉलर विनिमय दर को कम करना, ये सही है। दूसरा, भू राजस्व में 50% की कमी करना, ये भी सही है। तीसरा, राजनीतिक कैदियों को रिहा करना, तो ये भी सही है। इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत से पूर्व महात्मा गांधी ने आंदोलन को टालने का पूरा प्रयास किया तथा वायसराय लॉर्ड इरविन के समक्ष 11 सूत्रीय मांग पत्र रखा। इसमें मुख्यतः सेना के खर्च तथा सिविल सेवा के वेतनों में 50% कटौती, पूर्ण शराबबंदी, राजनीतिक कैदियों की रिहाई, रुपये की विनिमय दर कम करना, लगान में 50% कटौती तथा नमक पर सरकारी इजारेदारी एवं नमक कर को समाप्त करना आदि मांगें शामिल थी। इन मांगों को सरकार ने मानने से इनकार कर दिया था। निम्नलिखित में से कौन से महत्वपूर्ण व्यक्ति ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। ये तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन ने रैमजे मैकडोनाल्ड की नवगठित श्रमिक सरकार से मंत्रणा करने के पश्चात यह घोषणा की कि भारत की उन्नति का अंतिम चरण डोमिनियन स्टेट्स प्राप्त करना है। इसके अतिरिक्त उन्होंने यह भी घोषणा की कि अंग्रेजी सरकार ने यह निश्चय किया है कि साइमन आयोग की रिपोर्ट पर विचार विमर्श विचार विमर्श के लिए लंदन में गोलमेज कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाएगा। इसी परिप्रेक्ष्य में लंदन में तीन गोलमेज सम्मेलन आयोजित किए गए। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था। उसके बाद तृतीय गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। निम्नलिखित में से किसने सभी तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया? तो भीमराव अंबेडकर जी ने। नेक्स्ट, क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय, इससे क्वेश्चन है। तो वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों को क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का गठन किया था? तो वी डी सावरकर ने। इसका ऑप्शन बी ए आंसर होगा। वर्ष 1904 में वी डी सावरकर विनायक दामोदर सावरकर द्वारा गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का गठन किया गया था। वी डी सावरकर एवं गणेश सावरकर द्वारा अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में नासिक महाराष्ट्र में स्थापित मित्र मेला नामक संगठन ही बाद में अभिनव भारत बना। महाराष्ट्र में 1900 में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त समाज को कहा जाता है, तो मित्र मेला, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। महाराष्ट्र में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त समाज को मित्र मेला कहा जाता था। मित्र मेला की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में की गई थी। हाल की अलग अलग किताबों में इसका स्थापना वर्ष 1900 ईस्वी दिया गया है, जो कि त्रुटिपूर्ण है। 1904 ईस्वी में मित्र मेला अभिनव भारत में परिवर्तित हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता सेनानियों भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को 1931 में फांसी की सजा दी गई थी। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा।
हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के दो सदस्यों भगत सिंह तथा बटुकेश्वर दत्त को 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया। बाद में कुल 16 क्रांतिकारियों के ऊपर लाहौर षड्यंत्र कांड के अंतर्गत मुकदमा चलाया गया, जिसके अंतर्गत 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा दी गई। इसका option B answer. Next question देखते हैं। 18 अप्रैल 1930 को हुई चिटग्राम शस्त्रागार छापे की घटना का नेतृत्व गणेश घोष ने किया था, जिसमें क्रांतिकारियों ने डमपारा में स्थित पुलिस शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया था। तो इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। चटगांव विद्रोह या छापे की घटना अप्रैल 1930 में सूर्य सेन, जिन्हें प्यार से मास्टर दा भी कहते हैं, के नेतृत्व में हुई थी, जिसमें चटगांव वर्तमान बांग्लादेश में पुलिस और सहायक बलों के शस्त्रागार को लूटने का प्रयास किया गया था। घटना का, घटना को अंजाम देने के लिए क्रांतिकारियों का एक समूह बनाया गया, जिसमें गणेश घोष, लोकीनाथ बल, अंबिका चक्रवर्ती, अनंत सिंह आदि शामिल थे। पूर्व निर्धारित योजना के तहत 18 अप्रैल 1930 को गणेश घोष की अगुवाई में छह क्रांतिकारियों के एक समूह ने डनपरा में स्थित पुलिस शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया। दूसरी ओर लोकीनाथ बल के नेतृत्व में 10 युवा क्रांतिकारियों ने सैनिक शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खुदीराम बोस को ब्रिटिश न्यायाधीश मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड की हत्या के प्रयास के लिए फांसी दी गई थी। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। खुदीराम बोस का जन्म बंगाल के, बंगाल में मिदनापुर जिले के हबीबपुर गांव में हुआ था। बंगाल विभाजन के पश्चात अपनी छोटी उम्र में ही वह रिवोल्यूशनरी पार्टी का सदस्य बनकर स्वतंत्रता आंदोलन में कूद पड़े। उस समय बंगाल प्रेसिडेंसी का मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड था, जो क्रांता क्रांतिकारियों के साथ बहुत सख्ती से पेश आता था। अतः क्रांतिकारियों ने किंग्सफोर्ड को मारने की योजना बनाई थी। इस काम के लिए प्रफुल्ल चक्की और खुदीराम बोस को चुना गया। 30 अप्रैल 1908 को किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया, लेकिन इस घटना में दो ब्रिटिश महिला मारी गई। प्रफुल्ल चाकी ने पुलिस से बचने के लिए आत्महत्या कर ली तथा खुदीराम बोस को गिरफ्तार कर फांसी दे दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर में किस ब्रिटिश जज पर बम मारा एवं उसे मारने का प्रयास किया, जो पहले कलकत्ता का मुख्य प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट था। तो अभी हम लोगों ने देखे किंग्स फोर्ड होगा इसका ऑप्शन बी। कोकोरी काकोरी षड्यंत्र केस किस वर्ष में हुआ था? तो 1925 में। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। काकोरी षड्यंत्र कांड हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन संस्था द्वारा 9 अगस्त 1925 को घटित हुआ था। इसके तहत लखनऊ के निकट काकोरी में आठ डाउन ट्रेन जो सहारनपुर से लखनऊ जा रही थी को क्रांतिकारियों द्वारा लूटा गया था, जिसके परिणाम स्वरूप राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, रोशन लाल तथा राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गदर आंदोलन के नेता कौन थे? तो हरदयाल थे। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। गदर आंदोलन के नेता लाला हरदयाल थे। गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल के नेतृत्व में सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में हुई थी। इसके संस्थापक अध्यक्ष सोहन सिंह भकना थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गदर क्रांति आरंभ होने का सबसे प्रमुख कारण था? तो प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ होना, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस शहर में स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आजाद ने ब्रिटिश पुलिस द्वारा घिर जाने पर खुद को गोली मार ली थी? तो इलाहाबाद, अब इसका नाम प्रयागराज हो गया है।
हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के एकमात्र सदस्य चंद्रशेखर आज़ाद, जो काकोरी षड्यंत्र केस से पुलिस को चकमा दे रहे थे, लाहौर षड्यंत्र केस से भी बच निकले थे, लेकिन 27 फरवरी 1931 को इलाहाबाद और प्रयागराज के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस के द्वारा घिर जाने पर खुद को गोली मार ली थी। निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्रांतिकारी नेता नहीं थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। गोपाल कृष्ण गोखले भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ संघर्ष करने वाले भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के नरमपंथी नेताओं और समाज सुधारकों में से एक थे, जबकि चंद्रशेखर आज़ाद, सूर्य सेन और भगत सिंह भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रांतिकारी नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह जी ने दिया था, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। इनकलाब जिंदाबाद को नारे के रूप में लोकप्रिय भगत सिंह ने किया। ये हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य थे। भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त ने अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था। इन्हें लाहौर षड्यंत्र कांड के तहत 23 मार्च 1931 को फांसी दे दी गई। इनकलाब जिंदाबाद की रचना हसरत मोहानी ने की थी, तो ये भी याद रखिएगा, इसकी रचना किसने की थी? हसरत मोहानी ने। नेक्स्ट देखते हैं, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इसमें चंद्रशेखर आज़ाद विकल्प दे रखा है, महात्मा गांधी दे रखा है, हसरत मोहानी दे रखा है और लोकमान्य तिलक दे रखा है। तो हसरत मोहानी होगा इसका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के भीतर और बाहर दोनों में क्रांतिकारी की सक्रिय भूमिका निभाने वाले एकमात्र भारतीय राजकुमार कौन थे? तो महाराजा महेंद्र प्रताप थे, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। महाराजा महेंद्र प्रताप का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था। वे एक क्रांतिकारी एवं समाज सुधारक थे। तो इसमें मिलान करवाना है। राम प्रसाद बिस्मिल, तो इनका काकोरी षड्यंत्र से था। उसके बाद सूर्य सेन, तो इनका चटगांव से था। उसके बाद अरविंदो घोष, तो अलीपुर बम मामले से इनका था। और भगत सिंह लाहौर षड्यंत्र से था। तो इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अपराधियों अपराधियों के रूप में नहीं बल्कि राजनैतिक बंदियों के रूप में इलाज की मांग करते हुए क्रांति, इलाज की मांग करते हुए किस क्रांतिकारी की जेल में चौंसठ दिन उपवास के बाद मृत्यु हो गई थी? तो जतिन राम की, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। नेक्स्ट है विधायी संशोधन तथा ब्रिटिश इंडिया एक्ट 1935 से क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन इससे, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर आधारित था? तो भारत सरकार अधिनियम 1919 था, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। भारत सरकार अधिनियम 1919 मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर आधारित था। इस अधिनियम की मुख्य विशेषता केंद्र में द्विस्नात्मक विधायी की स्थापना कर, विधायिका का स्थापना करना, इसका ऑप्शन सी है आंसर। अब नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज तथा सुभाष चंद्र बोस। तो पहला क्वेश्चन इससे, किस आंदोलन के लिए महात्मा गांधी द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान? इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया। 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति की वर्धा बैठक में महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के विचार को पूर्ण समर्थन प्रदान किया गया। 7 अगस्त 1942 को कांग्रेस की बैठक बम्बई के ग्वालियर टैंक मैदान में हुई, जिसमें वर्धा प्रस्ताव भारत छोड़ो की पुष्टि हुई। थोड़े बहुत संशोधन के बाद 8 अगस्त 1942 को प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ। तो इम्पोर्टेंट है, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? 9 अगस्त 1942 को। भारत छोड़ो आंदोलन या अगस्त क्रांति भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की अंतिम महान लड़ाई थी।
महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के लिए करो या मरो का नारा दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। भारत छोड़ो आंदोलन या अगस्त आंदोलन 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के बम्बई सत्र में चलाया गया एक आंदोलन था। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया था? तो 1942 में। निम्नलिखित में से किसको लोकनायक के रूप में जाना जाता है? तो जयप्रकाश नारायण जी को, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस नेता को नेताजी का कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी कहा जाता है, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। सुभाष चंद्र बोस जो नेताजी के उपनाम से भी जाने जाते हैं, भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अग्रणी नेता थे। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने अंग्रेजों से लड़ने के लिए जापान की सहायता से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया। उनके द्वारा दिया गया जय हिंद का नारा भारत का राष्ट्रीय नारा बना। किस स्वतंत्रता सेनानी ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद रेडियो पर बोलते हुए गांधी जी को संबोधित किया। भारत की स्वाधीनता का आखिरी युद्ध शुरू हो चुका है। राष्ट्रपिता भारत की मुक्ति के इस पवित्र युद्ध में हम आपका आशीर्वाद और शुभकामना चाहते हैं। और महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा दिया गया था। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित करने वाले पहले व्यक्ति थे Subhash Chandra Bose. Option C answer होगा। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया? सुभाष चंद्र बोस जी ने। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना कब की थी? तो अक्टूबर उन्नीस में। 21 अक्टूबर उन्नीस सौ को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वाधीन भारत की अस्थायी सरकार आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया। आज़ाद हिंद फौज का पुनर्गठन 4 जुलाई उन्नीस को सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक भारत का इतिहास विविध से निम्नलिखित में से किसे शेरे बलिया के नाम से जाना जाता है? तो चित्तू पांडे को।
चीतू पांडे को शेरे बलिया के नाम से जाना जाता है। इन्होंने वर्ष 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया में समानांतर सरकार की स्थापना की थी। तो आज है 18 अगस्त, 19 अगस्त को समानांतर सरकार बनाए थे चीटू पांडे ने 19 अगस्त 1942 को बलिया में। अनुभवी स्वतंत्रता सेनानी, लेखक और शिक्षाविद के एम मुंशी ने निम्नलिखित में से किस संगठन की स्थापना की थी? तो भारतीय विद्या भवन की, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। अनुभवी स्वतंत्रता सेनानी, लेखक और शिक्षाविद कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी के एम मुंशी द्वारा 1938 को भारतीय विद्या भवन की स्थापना की गई थी। भारतीय विद्या भवन का उद्देश्य शिक्षा एवं संस्कृति को बढ़ावा देना था। बाल विवाह अवरोध अधिनियम, सॉरी, बाल विवाह अवरोध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस को निम्नलिखित किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो शारदा अधिनियम के नाम से भी, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। बाल विवाह अवरोध निषेध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस को शारदा अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। हरविलास शारदा के प्रयासों से बाल विवाह निषेध कानून बना था, जिसमें लड़कों के विवाह का उम्र 18 वर्ष एवं लड़कियों का उम्र 14 वर्ष निर्धारित की गई थी। यह अधिनियम लॉर्ड इरविन सॉरी लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत तिरंगे ध्वज में अशोक चक्र का रंग कौन सा है? तो गहरा नीला है, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। भारत तिरंगे में अशोक चक्र का रंग गहरा नीला है। संविधान सभा द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया। भारतीय तिरंगे की चौड़ाई का अनुपात इसकी लंबाई के साथ दो और तीन का है। भारतीय तिरंगे की पट्टियाँ केसरिया, सफ़ेद एवं हरे रंग की होती है। निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश मिशन योजना ने पाकिस्तान की मांग को अमान्य कर दिया था? तो कैबिनेट मिशन ने, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को दिल्ली आया। इसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे तथा अन्य दो सदस्य स्टेफोर्ड क्रिप्स, अध्यक्ष बोर्ड ऑफ ट्रेड तथा ए वी अलेक्जेंडर नौसेना मंत्री थे। 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की, जिसमें शामिल मुख्य प्रमुख प्रस्ताव थे भारत की एकता बनाई रखी जाए, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी गई, भारत एक संघ होगा, इसमें ब्रिटिश प्रांत तथा देशी रियासतें शामिल होगी और संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं तथा देशी रियासतों के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाएगा। सत्रह में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित भारत का पहला डाकघर निम्नलिखित में से किस स्थान पर था? तो इनमें से कोई भी आंसर सही नहीं होगा। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत का पहला डाकघर सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में कलकत्ता में स्थापित किया गया था। अतः दिया गया प्रश्न गलत है। यह प्रश्न आया हुआ था यूपी ट्रिपल एस सी सम्मिलित और अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2019 में। 1927 में महाराष्ट्र में महार सत्याग्रह किसने आरंभ किया था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। वर्ष 1927 में महार सत्याग्रह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने प्रारंभ किया था। यह सत्याग्रह दलित एवं शोषितों पर अन्य जातियों द्वारा किए जाने वाले अत्याचार से संबंधित था। इस आंदोलन का संबंध महार स्थित चवदार तालाब से निम्न जातियों के लोगों के पानी का उपयोग किए जाने से भी था। रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस नरसंहार के विरोध में नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? तो जलियांवाला बाग नरसंहार के, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। रविन्द्रनाथ टैगोर ने 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग नरसंहार की हृदय विदारक घटना के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइटहुड की उपाधि लौटा दी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में शंकरन नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी से इस्तीफा दे दिया था। किस स्वतंत्रता सेनानी को लोकमान्य की मानद उपाधि दी गई है? तो बाल गंगाधर तिलक, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। जून अठारह में चापेकर बंधुओं ने पुणे की विलेज कमेटी के अध्यक्ष रैंड और लेफ्टिनेंट आयस्टर्ड की हत्या कर दी। इस हत्या के संबंध में तिलक ने एक लेख लिखा था, जिसके कारण जुलाई अठारह में तिलक को भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए के तहत गिरफ्तार कर 18 माह की सजा दी गई। देश भर में भारी विरोध हुआ। तिलक काफ़ी लोकप्रिय हो गए। जनता ने उन्हें लोकमान्य की उपाधि दी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो सैयद अहमद खान ने, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। सर सैयद अहमद खान के नेतृत्व में अलीगढ़ आंदोलन चलाया गया था। उन्होंने मुसलमानों के दृष्टिकोण को आधुनिक बनाने के उद्देश्य से पाश्चात्य शिक्षा पर बल दिया। सर सैयद अहमद खान ने ही 1875 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी, जो वर्ष 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में परिवर्तित हो गया। उन्होंने तहजीब उल अखलाक, सभ्यता और नैतिकता नामक पत्रिका भी निकाली थी। मुस्लिम लीग ने लाहौर सत्र में पाकिस्तान की मांग 1940 में की गई थी, तो इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। 22-23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में पहली बार पृथक पाकिस्तान राज्य के निर्माण का प्रस्ताव पारित किया गया। पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता चौधरी रहमत अली थे। लीग के इस अधिवेशन की अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की? तो मदन मोहन मालवीय जी ने, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 1932 में ग्रेट ब्रिटेन के किस प्रधानमंत्री ने सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की थी? तो इसका ऑप्शन डी आंसर होगा, जेम्स रैमसे मैकडोनाल्ड्स। ब्रिटिश प्रधानमंत्री जेम्स रैमसे मैकडोनाल्ड्स ने 16 अगस्त 1932 को विभिन्न संप्रदायों के प्रतिनिधित्व के विषय पर एक पंचाट जारी किया। इसे सांप्रदायिक पंचाट कहा गया। इस पंचाट में पृथक निर्वाचन पद्धति को न केवल मुसलमानों के लिए जारी रखा गया, बल्कि इसे दलित वर्गों पर भी लागू कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, घटना और तारीख के इन जोड़ों में से कौन सी जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो पहला देखते हैं ए, दिल्ली भारत की नई राजधानी बन गई 1911, तो ये मेल नहीं खाता है, 1912 में बनी थी।
तो ये आंसर होगा एक। महात्मा गांधी ने इंडिगो प्लांट्स की शिकायतों पर ध्यान आकर्षित करने के लिए बिहार में चंपारण अभियान शुरू किया 1917 में, ये सही है एकदम। वीजी तिलक ने पूना में अपने मुख्यालय के साथ भारतीय गृह नियम लीग की स्थापना की 1914 में नहीं 1916 में की थी। तो इसका ऑप्शन दो सही हो जा रहा है, ए और सी दोनों मेल नहीं खा रहा है, ये 1916 होगा। सुभाष चंद्र बोस ने आईएनसी में अध्यक्ष के रूप में इस्तीफा दिया तो उन्नीस सौ उनतालीस में, ये सही है। तो इसका ऑप्शन ए और सी दोनों सही होगा, ए और सी दोनों मेल नहीं खा रहा है। अठारह में भारत के संदर्भ में चर्चा करने और भारतीय कल्याण को बढ़ावा देने के लिए ब्रिटिश सार्वजनिक अधिकारियों को प्रभावित करने के लिए लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का आयोजन किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने किया था। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। अठारह में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन दादा भाई नौरोजी द्वारा किया गया। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India के नाम से जाना जाता है। अठारह सौ छियासी ईस्वी में कलकत्ता, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में लाहौर और वर्ष 1906 कलकत्ता अधिवेशन में वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग किस संगठन का एक अग्रदूत था? तो भारतीय राष्ट्रीय फौज का। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। रास बिहारी बोस वर्ष 1915 में जापान में बस गए थे। उन्होंने वर्ष 1942 में भारतीय स्वतंत्रता लीग का गठन किया। सुभाष चंद्र बोस वर्ष उन्नीस में सिंगापुर पहुँचे और उन्हें तुरंत लीग का प्रधान चुन लिया गया। यहीं पर सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय सेना आज़ाद हिंद फौज का गठन किया, जिसमें उन्होंने भारतीय सेना के उन सैनिकों को भर्ती कर लिया जो सिंगापुर तथा मलेशिया से अंग्रेज़ों के भगाने के समय जापान द्वारा युद्ध में बंदी बना लिए गए थे। भारतीय राष्ट्रीय सेना को बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया।
राजा राम मोहन राय भारत में राजनीतिक सुधारों के आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय थे। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा, राजा राम मोहन राय। भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय राजा राम मोहन राय थे। 1823 ईस्वी में एडम्स के प्रेस अध्यादेश से प्रेस की स्वतंत्रता का हनन हुआ। विरोध स्वरूप राजा राम मोहन राय ने कुछ अन्य लोगों के साथ उच्चतम न्यायालय में वाद दायर किए। वर्ष 1927 में, सॉरी, वर्ष 1927 के जूरी एक्ट का भी इन्होंने विरोध किया, जिसमें धार्मिक आधार पर हिंदुओं और मुसलमानों में विभेद किया गया था। नेतृत्व का कौन सा सिद्धांत संपूर्ण व वैज्ञानिक माना जाता है? तो बहुकारक का सिद्धांत, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। नेतृत्व का बहुकारक सिद्धांत संपूर्ण व वैज्ञानिक माना जाता है, जबकि परिवर्तनकारी नेतृत्व सिद्धांत नेतृत्व सिद्धांत का एक दृष्टिकोण है। इस अवधारणा का प्रतिपादन जेम्स मैकग्रेगर वर्न्स ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया, तो मुस्लिम लीग द्वारा, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? तो प्रथम विश्व युद्ध 11 नवंबर 1918 को समाप्त हुआ, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 को प्रारंभ और जर्मनी तथा ऑस्ट्रिया के निवेदन पे 11 नवंबर अट्ठारह ग्यारह नवंबर 1918 को समाप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस वर्ष दूसरे विश्व युद्ध में प्रवेश किया? तो 1941 में, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। द्वितीय विश्व युद्ध का समयावधि वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक है। संयुक्त राज्य अमेरिका इस युद्ध में प्रारंभ में शामिल नहीं था। जापान द्वारा पर्ल हार्बर पर आक्रमण के बाद वर्ष 1941 में अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल हुआ। अमेरिका ने इस युद्ध के दौरान जापान के शहर हिरोशिमा एवं नागासाकी पर क्रमशः 6 और 9 अगस्त 1945 को परमाणु बम गिराया और इसके बाद युद्ध समाप्त हो गया। ये भारतीय सशस्त्र सेनाओं द्वारा पाकिस्तान से हाजी पीर की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो 1965 में, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। भारतीय सशस्त्र सेनाओं द्वारा पाकिस्तान से हाजी पीर की लड़ाई वर्ष 1965 में लड़ी गई थी। वर्ष 1965 में भारत पाक युद्ध के दौरान भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर के हाजीपीर क्षेत्र तक कब्जा कर लिया था, लेकिन 10 जनवरी उन्नीस को हुई ताशकंद घोषणा के अंतर्गत भारत ने इसे पाकिस्तान को वापस कर दिया। वर्तमान में यह क्षेत्र पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर पीओके में स्थित है। नई दिल्ली का मुख्य वास्तुविद एवं डिजाइनर कौन था? तो एडविन लुटियंस, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। नई दिल्ली का मुख्य वास्तुविद एवं डिजाइनर ब्रिटेन के आर्किटेक्ट एडविन लुटियंस थे। लुटियंस द्वारा डिजाइन की गई दिल्ली का उद्घाटन 1961 में वायसराय लॉर्ड इरविन ने किया। 1911 में दिल्ली दरबार में राजधानी कोलकाता से दिल्ली लाने की घोषणा जॉर्ज पंचम ने की थी। इसके बाद 1912 से दिल्ली का निर्माण वास्तुकार लुटियन के निर्देश पर प्रारंभ हुआ। किस वर्ष भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली हुई? तो 1911 में, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा की रचना किसने की? तो सर मोहम्मद इकबाल ने, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। उर्दू के प्रख्यात शायर मोहम्मद इकबाल ने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा नामक गीत की रचना की। प्रारंभ में ये महान राष्ट्रवादी थे, किंतु बाद में मुस्लिम लीग से संबंध हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लॉर्ड कर्जन के बंगाल विभाजन के पीछे निम्नलिखित में से कौन एक मकसद नहीं था? तो बंगाली राष्ट्रीयता के मूल पर हमला करना ये मकसद था। बांटो और शासन करो की नीति ये भी मकसद था। ब्रिटिश राज की शक्ति का प्रदर्शन ये मकसद नहीं था। तो इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। सरकार के प्रशासनिक भार को सहज करना, तो ये भी मकसद था। तो इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। साइमन कमीशन का विरोध करते हुए पुलिस हमले के कारण किस राष्ट्रवादी नेता की मृत्यु हो गई? तो लाला लाजपत राय की, इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। साइमन कमीशन 1928 का विरोध करते हुए पुलिस हमले के कारण राष्ट्रवादी नेता लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई। इसके जवाब में भगत सिंह, सुखदेव और चंद्रशेखर आजाद जी आदि ने मिलकर सॉन्डर्स की हत्या की थी। देशबंधु किसे कहा जाता था? तो देशबंधु चित्तरंजन दास को कहा जाता था। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैकमोहन रेखा चीन के तिब्बती क्षेत्र और भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के बीच की सीमा रेखा है, जिसे ब्रिटिश औपनिवेशिक प्रशासन हेनरी मैकमोहन ने 1914 में शिमला शिमला संधि पत्र में प्रस्तावित किया था। तो इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच स्थित है। इस रेखा को ब्रिटिश औपनिवेशिक प्रशासन सर आर्थर हेनरी मैकमोहन ने 1914 ईस्वी में शिमला संधि पत्र में प्रस्तावित किया था, इसलिए इस रेखा को मैकमोहन रेखा के नाम से जाना जाता है। यद्यपि चीन इस रेखा को मान्यता नहीं देता है। शिकागो में विश्व धर्म संसद उन्नीस सॉरी अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद जी ने हिंदू धर्म के बारे में विस्तार से बताया, तो इसका ऑप्शन बी आंसर होगा शिकागो। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने भारत का नेतृत्व किया। उन्होंने कहा कि पृथ्वी पर हिंदू धर्म के समान कोई भी धर्म इतने उदात्त रूप से मानव की गरिमा का प्रतिपादन नहीं करता। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा शिकागो, जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को सही क्रम में, निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम क्या है? तो रैलेट एक्ट 1919 में आया था और गांधी इरविन समझौता 1931 में, मार्ले मिंटो सुधार 1909 में और इल्बर्ट बिल अठारह सौ तिरासी में। तो सही क्रम हो जाएगा चार तीन एक दो, इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, लेकिन आयोग ने आंसर टू को सही माना है। भारत में यातायात व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय किसको जाता है? तो ब्रिटिश शासक को जाता है। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। भारत में सार्वजनिक यातायात व्यवस्था की शुरुआत ब्रिटिश शासकों द्वारा की गई थी। रेलवे इसका सबसे महत्वपूर्ण माध्यम बना। बलदेव सिंह अंतरिम सरकार के सदस्य स्वतंत्र भारत की पहली सरकार में रक्षा मंत्री के प्रमुख थे, तो रक्षा मंत्री बने थे। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। 2 सितंबर 1946 को पंडित नेहरू के नेतृत्व में भारत की पहली अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का गठन हुआ, जिसमें बलदेव सिंह रक्षा मंत्री थे, जबकि सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री, अरुणा आसफ अली रेल मंत्री, लियाकत अली खां वित्त मंत्री। अंतरिम सरकार का गठन कैबिनेट मिशन के अंतर्गत किया गया था। अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? तो लाल कुर्ती नाम था। इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयंसेवक संगठन स्थापित किया गया था, जिसे लाल कुर्ती के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के मुसलमान ने खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। 1928 में बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। इसका ऑप्शन बी आंसर होगा। सूरत गुजरात के बारदोली तालुके में वर्ष 1928 में किसानों द्वारा लगान न अदायगी का आंदोलन चलाया गया। बम्बई सरकार द्वारा लगान में 30% की वृद्धि कर देने के बाद मेहता बंधुओं ने लगान अदायगी रोक नामक सत्याग्रह के नेतृत्व गांधीवादी वल्लभ भाई पटेल को प्रदान किया। बारदोली सत्याग्रह के समय ही यहाँ की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान की थी। तो ये इम्पोर्टेंट है। बारदोली सत्याग्रह के समय ही यहाँ के महिलाओं की ओर से गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान की। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में कब शामिल हुआ? तो इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में 26 अक्टूबर 1946 को शामिल हुआ था, जिसमें से कुछ के नाम है लियाकत अली खां वित्त विभाग, आई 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 चुंदरीगर, वाणिज्य अब्दुल रब नश्तर संचार, जोगेंद्र नाथ मंडल विधि आदि थे। किसने घोषणा की थी कि 30 जून 1948 तक ब्रिटिश द्वारा भारत को स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाएगी? तो क्लीमेंट एटली ने। इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने 20 फरवरी उन्नीस को हाउस ऑफ कॉमन्स में यह घोषणा की थी कि अंग्रेज ब्रिटिश 30 जून 1948 से पहले ही उत्तरदायी लोगों को सत्ता हस्तांतरित करने के बाद भारत को स्वतंत्रता प्रदान की जाएगी।
एटली का कार्यकाल वर्ष 1945 से उन्नीस सौ इक्यावन तक था तथा वे लेबर पार्टी से जुड़े थे। भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को नियति से वादा शीर्षक भाषण कहाँ से दिया? तो संसद संविधान सभा से। इसका ऑप्शन सी आंसर होगा। 1946 के अंतरिम सरकार में कार्यकारी परिषद का उपाध्यक्ष कौन था? तो जवाहरलाल नेहरू जी थे। इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। 24 अगस्त 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में भारत की पहली अंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा हुई तथा 2 सितंबर 1946 को इसका गठन हुआ। इस अंतरिम सरकार में कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष विदेशी मामले तथा राष्ट्रमंडल विभाग पंडित जवाहरलाल नेहरू के पास थे, जबकि सी एच भाभा के पास खान कार्य एवं बंदरगाह तथा सी गोपालाचारी के पास शिक्षा विभाग था।